CSS selectors क्या होते हैं और कैसे हम इनको CSS में हैंडल करते हैं, ये सारा आपने सीखा था हमारे लास्ट वीडियो में। यदि किसी ने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। वहाँ पे हमने आपको बताया था कि selectors को पांच भागों में बांटा गया है, जिसमें हमने तीन पार्ट्स उनके करवा दिए थे, बचे थे हमारे Pseudo-class और सीडो एलिमेंट्स। इस वीडियो में हम कवर करेंगे Pseudo-class को, जो कि काफ़ी बड़ा चैप्टर है, बहुत सारी इसकी वैल्यूज़ हैं, इसलिए हमने इसको चार भागों में डिवाइड किया है, link, कॉमन, फोरम और वेरिएबल। तो आज के वीडियो में हम कवर करेंगे link को, तो इस वीडियो में अंत तक बनी रहेगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer gyan guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो एक बार थोड़ा सा रिवाइज करते हैं। देखिए, Pseudo-class हमारे HTML एलिमेंट के लिए दो प्रकार से काम करती है। पहला तो हमने सीखा था कि हमारे HTML एलिमेंट के हिडन एड्रेस से उसको ढूंढकर उस पर स्टाइल अप्लाई करता है, और दूसरा ये हमारे HTML एलिमेंट के स्पेशल स्टेट पर स्टाइल अप्लाई करने का काम करता है। तो Pseudo-class काफ़ी बड़ा है, इसलिए इसको मैंने चार भागों में बांटा है। पहला for linking, for common, for forum, for variable. तो आज हम जो करेंगे वो करेंगे लिंकिंग। देखिए, जिस प्रकार से एक शहर को दूसरे शहर से जोड़ने के लिए रास्ते बने होते हैं या सड़कें बनी होती है, जो एक शहर या गांव को दूसरे शहर या गांव से जोड़ते हैं, इसी प्रकार link से हम एक वेबसाइट को दूसरी वेबसाइट से जोड़ सकते हैं, या ये कहें कि एक वेबसाइट को दूसरी वेबसाइट से link कर सकते हैं। और link हमेशा हम HTML में जनरेट करते हैं। इसके लिए मैंने पहले भी वीडियो डाले, मैंने हाइपरलिंक के लिए बताया आपको कि एंकर टैग हम किस प्रकार यूज़ करेंगे, तो वो हम करते हैं HTML के अंदर। CSS में हम link की स्टाइलिंग कर सकते हैं, और स्टाइलिंग करने के लिए चार अलग-अलग स्टेज होती है। सबसे पहली तो link है। जैसे ही हम link लगाएंगे, और link हम एंकर टैग से लगाते हैं, तो हम link लगाएंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट आप देखोगे यहाँ पे ये link क्रिएट हो जाते हैं। इन link के ऊपर आप जैसे ही जाओगे तो यहाँ पे ये देखो हाथ का निशान बन रहा है ना, इसका मतलब यहाँ से क्लिक करके जिस भी वेबसाइट का या जिस पेज का ये link दिया हुआ है, हम डायरेक्ट उस पेज पे पहुँच सकते हैं। तो link के ज़रिए हम इनकी स्टाइल चेंज कर सकते हैं। ये बाय डिफ़ॉल्ट ब्लू कलर में आते हैं। हम इनका कलर चेंज करना चाहें, फॉन्ट स्टाइल चेंज करना चाहें, डेकोरेशन देना चाहें, वो हम स्टाइल कर सकते हैं, जो मैंने आपको पहले समझाया हुआ है कि हम टेक्स्ट की स्टाइलिंग कैसे कैसे कर सकते हैं। दूसरा आता है visited link. जैसे हम किसी link के ऊपर क्लिक करते हैं तो अब देखिए इसका कलर चेंज हो गया, यानी कि ये visited हो चुका, हम इसके ऊपर आ चुके, हम इसको देख चुके हैं। बाकी ब्लू कलर में, क्योंकि अभी हमने उन पर क्लिक नहीं किया है, उन पर विजिट नहीं किया है, और जिस पे विजिट कर चुके हैं वो हमारा थोड़ा सा अलग पर्पल कलर में आ जाएगा।
इसकी अलग अलग एक्टिविटी होती है। आप जैसे इस पे आते हो हैंड का साइन आ जाता है, क्लिक कर देते हो कलर चेंज हो गया, और क्लिक करके रखते हो तो अब देखो ये रेड कलर का होता है। ये स्टेज होती है इसकी active स्टेज, यानी कि जैसे हम क्लिक करके रखेंगे तो ये active स्टेज कहलाएगी और रिलीज करते ही ये एक्टिवेटेड हो जाता है। और एक स्टेज आती है माउस जैसे हम उसके ऊपर लेके जाते हैं तो देखिए ये कलर चेंज होता है, ऑटोमेटिक यहाँ पे कलर चेंज होएगा। तो एक बार इनका प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं। आप देखोगे यहाँ पे HTML में मैंने यहाँ पे सिर्फ चार एंकर टैग लगाई हुई है, एक हेडिंग टू हेडिंग थ्री लिए जिस पे मैंने नाम दे दिया है कि Pseudo-class और link का, बाकी सिर्फ मैंने चार एंकर टैग लगाई है। और CSS में मैंने यहाँ पे अभी कुछ भी क्लिक नहीं किया है, कुछ भी नहीं लिखा है, सिर्फ बॉडी फॉन्ट साइज मैंने दे दिया है और हेडिंग टू का कलर चेंज कर रखा है रेड कलर का। अगर मैं यहाँ पे किसी link के ऊपर क्लिक करता हूँ, देखिए यहाँ पे हाथ का निशान आ रहा है ना, ये फिलहाल visited नहीं है, सिंपल बाय डिफ़ॉल्ट एकदम फ्रेश link है। जैसे मैं किसी link पर क्लिक करता हूँ तो अब देखिए उसका कलर चेंज हो गया, यानी कि इस पे हम विजिट कर चुके हैं, ये visited हो चुका है। और अगर मैं इसके ऊपर प्रेस रखूंगा तो देखिए अभी रेड कलर का है, रिलीज करते ही कलर चेंज हो जाता है। जब मैं प्रेस रख रहा हूँ और ये रेड कलर का है तो ये active है। अब यदि हम यहाँ पे एंकर का नाम लिख दें, हम करते हैं यहाँ पे ए और इसको हम स्टाइल दे दें कलर, मैं इसका कलर दे देता हूँ ग्रीन, ठीक है, सेव कर देंगे और यहाँ पे आके करेंगे रिफ्रेश, तो आप देखोगे सभी का कलर ग्रीन हो जाएगा। इस स्थिति में हमारा कोई active है वो भी ग्रीन रहेगा, जो visited है वो भी ग्रीन रहेगा। हम क्लिक करें, माउस इसके ऊपर लेके जाएं, इस स्थिति में ये ग्रीन कलर ही रहेगा। हम इसकी प्रॉपर्टीज देखते हैं। एंकर के साथ अगर हम link लगा दें, मैं यहाँ पे करता हूँ link और सेव करके रिफ्रेश कर देंगे हम यहाँ पे, फिर से मैं रिफ्रेश करता हूँ तो अब देखिए यहाँ पे जो हमने विजिट कर रखा है उसका कलर चेंज हुआ है, बाकी कलर ग्रीन है, है ना, बाकी के कलर ग्रीन, सिर्फ ग्रीन किसका हट गया, जिस पे हमने विजिट कर लिया। इसके ऊपर हम फिर से क्लिक करके रखते हैं, देखो सारी पोजीशन यहाँ पे अब चलने लग रही है। हम चाहें कि इसका कलर इस तरह का पर्पल ना हो, जैसे हम किसी link पर विजिट करें तो visited link का कलर कोई और कलर से आए, तब हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। एंकर टैग के साथ हम करेंगे visited और यहाँ पे इसका कलर हम डाल देते हैं ब्लू, ठीक है, ब्लू तो है ही, ब्लू को हटा के यहाँ पे मैं डाल देता हूँ रेड, सेव कर देंगे और यहाँ पे करेंगे रिफ्रेश, तो visited कलर होगा वो रेड कलर हो जाएगा। जैसे हम किसी भी link पे क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिक रेड हो जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ये भी रेड हो गया। अगली स्टेज होवर कलर, कि हम माउस को उसके ऊपर लेके जाएं, जैसे टेक्स्ट के ऊपर माउस जाएगा उसके ओवर, तब उसकी स्टाइल कुछ अलग नजर आए, तब हम यूज करते हैं होवर का।
होवर का कलर हम कर दें येलो, सेव करके और यहाँ पे रिफ्रेश कर लेंगे तो link के ऊपर जम जाएंगे तो देखो यहाँ पे ये अब येलो कलर के हो रहे हैं, है ना। तो अभी इसकी यहाँ पे तीन ही स्टेज चालू है। देखो जो हमारी visited नहीं है वो ग्रीन है, जो visited हो गई वो रेड है और होवर कर रहे हैं तो येलो है। हम चाहे कि active के अंदर कुछ अलग कलर आए, कि हम माउस से क्लिक रखें और अलग कलर आ जाए, तब हम यूज करेंगे यहाँ पे ए active और इसका कलर हम यूज कर दें ब्लू, ठीक है, सेव कर देंगे और यहाँ पे आके करेंगे रिफ्रेश। तो अब देखिए यहाँ पे, और यदि हम इसको active करें तो अब ये ब्लू हो रहा है और छोड़ते ही ये वापस रेड हो जा रहा है। तो ये अलग-अलग हम स्टाइल अप्लाई कर सकते हैं link के ऊपर। हम और भी इसको अट्रैक्टिव बना सकते हैं, हम टेक्स्ट प्रॉपर्टीज का यूज कर सकते हैं और उसमें अलग-अलग स्टाइल हम यूज लगा सकते हैं या बैकग्राउंड यूज कर सकते हैं। अब जैसे कि मैं बैकग्राउंड यूज करता हूँ link के ऊपर, तो यहाँ पे मैं आ जाऊँगा, यहाँ पे करूँगा बैकग्राउंड और बैकग्राउंड मैं कर देता हूँ अलग कलर से। यहाँ पे करता हूँ मैं दो सौ पचपन जीरो जीरो और थोड़ा सा ट्रांसपेरेंसी दे देते हैं इसको, मैं कर देता हूँ पॉइंट फाइव। सेव करेंगे और रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पे थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट रेड कलर यहाँ पे यूज़ हो गया। अब होवर में ये जा रहा है, हम चाहे होवर में ये ना आए, होवर के अंदर हम कर दे कि ये एकदम से डार्क रेड हो जाए जो बैकग्राउंड थी, तब हम वापस होवर पे आएंगे और इसकी बैकग्राउंड हम कर देंगे रेड, ठीक है, सेव कर देंगे। वापस हम यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे और अब जैसे ही इस टेक्स्ट के ऊपर आएंगे तो देखो बैकग्राउंड रेड होके इसका टेक्स्ट कलर येलो हो रहा है। हम चाहें कि होवर का कलर वाइट हो जाए, वाइट कर सकते हैं, लाइट ग्रीन करना चाहें लाइट ग्रीन कर सकते हैं। क्लियर? आज की वीडियो में इतना ही। नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ फिर से मिलेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट्स में बताएं। हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।